जैसे कि आज हम आपको इस क्रीम के बारे में बताएंगे, इस क्रीम का उपयोग कब किया जाता है, चेहरे पर कौन सी दिक्कत, कौन सी परेशानी हो जाने पर, या फिर डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम और कहाँ किस प्रकार की समस्या में लगाने के लिए डॉक्टर के द्वारा मरीज को दिया जाता है और ये क्रीम कहाँ कहाँ पर उपयोग किया जा सकता है, इस क्रीम का डोज क्या होता है, ये क्रीम दिन में कितनी बार लगाना है, इस क्रीम का साइड इफेक्ट क्या होता है, इसकी पूरी डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। जैसे कि इस क्रीम का उपयोग बैक्टीरियल के इन्फेक्शन में उपयोग किया जाता है और इस क्रीम का उपयोग पिंपल्स हो जाने पर चेहरे पर ये इस क्रीम का अप्लाई किया जाता है, जिससे हो रहा पिंपल्स ठीक हो जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन और वायरस इन्फेक्शन हो जाने पर इस क्रीम का अप्लाई किया जाता है। जैसे कि जब किसी के चेहरे पर पिंपल्स हो जाता है तो हम अपने उंगलियों से या फिर अपने हाथों से उसे टच करते रहते हैं, उसकी वजह से आपने देखा होगा आपके चेहरे पर धीरे धीरे करके तीन चार पाँच करके पूरे चेहरे पर पिंपल्स की समस्या हो जाती है। तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम लगाने के लिए चेहरे पर दिया जाता है, जिससे हो रहा पिंपल्स की समस्या ठीक हो जाता है। और जैसे कि जब चेहरे पर पिंपल्स होता है तो जैसे एक जगह किसी पर्टिकुलर एरिया पर चेहरे के किसी भी पार्ट पर पिंपल्स निकल आया तो उसे क्या होता है, उस पिंपल को फोड़ देते हैं। फोड़ने के बाद में आपने देखा होगा उसके अगल बगल के चारों तरफ में धीरे धीरे छोटे छोटे महीन महीन से पिंपल्स और निकल आते हैं। तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये चेहरे पर लगाने के लिए दिया जाता है, जिससे किसी भी प्रकार का चेहरे पर इन्फेक्शन हो गया हो या फिर चेहरे पर किसी प्रकार से दाग पड़ गया हो या फिर पिंपल्स की समस्या रहती है तो ये सारा ठीक हो जाता है और चेहरे पर एक शाइनिंग सा हो जाता है। चलिए अब इसके साइड इफेक्ट जान लेते हैं, क्या क्या साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। जैसे कि स्किन पर ड्राई की समस्या हो सकती है, स्किन पर जलन की समस्या हो सकती है, स्किन पर रेडनेस की समस्या आ सकती है, या फिर स्किन पर खुजली सा हो सकता है, या फिर स्किन पर स्वेलिंग की समस्या आ सकती है। तो अगर ये सब साइड इफेक्ट आपको देखने को मिले तो इस क्रीम को लगाना बंद कर दें। जैसे ये क्रीम चेहरे पर लगाने से पहले आप अपने हाथ को डेटॉल या किसी एंटीसेप्टिक से वॉश कर लीजिए। उसके बाद में आप अपने चेहरे पर इसे जहाँ जहाँ पर पर्टिकुलर एरिया पर पिंपल्स की समस्या है उस एरिया पर आप अपने उंगली में लेकर के उस पर लगाएं। इसे आप सुबह और शाम लगा सकते हैं, लेकिन इसको लगाने के बाद में आपको धूप में नहीं निकलना है, धूप से बचना है। इसके अलावा और भी आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें, या फिर कोई क्रीम या फिर कोई जेल आप अपने चेहरे पर उपयोग करें। कोई भी दवा कोई भी जेल आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें।